निर्देश दिया है कि वो जिलू में कुरोणा वारत से लड़ने की तैयारियों का जाइजा ले साथ है अधिकारियों को बारिश और पोला वरिश्टी से हुए नुपसान का आकलन करने एक असबता में राहत पहुचाने का निर्देश भी स्टीम योगी आदत नात ने दिया नहीं हम लोगों को निर्देश मिला है कि अपने परभार चेत्र में मुख्यमंती जी ने पूरी व्यवस्ता अस्पतालों की है अलग से व्यवस्ता की है बेट की व्यवस्ता की है और उसको हमको जाकर के निरिचर करना है देखना है कि कहीं अगर ऐसा ही सिती मिलती है तो उ कि मुख्यमंत्री जी ने पहले से कर दिया हमको उसको निरिचल करके देखना है साउधानी बरतनी है जागरूख करना है मेडिकल कॉलेज और जितने भी सरकारी अस्पताल है लगबग 1200 बेड की सरकार की तयारी है कि जो कोरूना वायरेस के से प्रभावित होने वाले जो मरीज हैं उनके लिए आइसोलेशन वार्ड बनाए करके हमारी सरकार ने पहले से तयारी अपनी कर लिया और सभी मंत्री भी ज मिल्देश दिया है कि कोरोना वायरेस से पीडित लोगों को जो निगरानी की जाए उनको परयाप इलाज दिया जाए हर जिले में जन्पद में अपने मंत्री जाएं वहां पर जो सोलेशन वार्ड बनाए गए हैं उनको पुरी तरिके से निगरानी करें कहीं कोई लापरव साही ना हो पाए सारी सरकार के जो तीन साल पूरे हो रहे हैं उसको को लेकर कि मीडिया के थ्रू प्रेस कॉंफरेंस करेंगे और पत्री का जो जिलेवार और विधान सबावार चापी गई है वो बिच्छित की जाएगी जन जन तक कहीं पर भी बड़ा कोई कायक्रम ऐसा न पर आईए आपको दिखाते हैं करोना से जुड़े हुए कुछ सवाल और उनके जवाब